नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल एंटरटेनिंग बादशाह पे। और जो कल मैच हुआ था भाई धमाकेदार, मतलब देखो मैच कल नहीं हुआ था तो दो तीन दिन से चल रहा है test match New Zealand versus West Indies का, जो आज डे फोर था। आज के आज ये मैच समाप्त हो चुका है। मतलब कल थोड़ी सी मुझे आशा थी कि वेस्ट इंडीज़ थोड़े अच्छे पड़ाव पे चल रही है, क्योंकि जैसन Holder पचास पे खेल रहे थे, लेकिन फिर अब ऐसा ही है ना भाई, वेस्ट इंडीज़ की टीम उनके ऊपर ही टिकी हुई है, जब वो आउट हो जाते हैं तो सब कांत हो जाता है। तो देखो सबसे पहले पूरे डिटेल्ड हाइलाइट्स की बात करते हैं। स्टेडियम है अपने बेसन रिजर्व के अंदर। वेस्ट इंडीज़ ने टॉस जीत के बॉलिंग का फैसला लिया और फिर न्यूजीलैंड की पहले बैटिंग आई। भाई साहब न्यूजीलैंड पहले आती 460 रन ठोक देती है, किसकी बदौलत? टॉम लेथम 27 रन 53 गेंदों के अंदर चार चौके 50 की स्ट्राइक रेट, शानदार बॉलिंग, वो शानदार बैटिंग करते हुए। और चेमार Holder ने इनको आउट करा है, जोशुआ दा सिल्वा ये विकेट कीपर है, इनके पास कैच आया था। फिर ओपनिंग पे टॉम ब्लंडेल आए थे लेथम के साथ, और लेथम कैप्टन भी थे इस मैच के अंदर, क्योंकि केन विलियमसन को रेस्ट मिला था, क्योंकि पहले टेस्ट मैच में केन विलियमसन ने 250 रन्स की पारी खेली थी, जिसके बदौलत वो सेकंड, हाँ सेकंड पोजीशन पे है वो आईसीसी टेस्ट रैंकिंग के अंदर। तो देखो फिर टॉम ब्लंडर ने 14 रन बनाया 19 गेंदों के अंदर, दो चौके 73 के स्ट्राइक रेट से। शनन गैब्रियल ने शानदार बोल्ड करा यार इनको। फिर डब्लू यंग, भाई यार एक तो इनके यार वेस्ट इंडीज़ के कैसे कैसे नाम है, डब्लू यंग। <laughs> फिर उसके बाद 43 रन बनाए उन्होंने। फिर भाई बल्लेबाजी करना है रॉस टेलर। भाई टेलर शानदार बैट्समैन है तीनों ही फॉर्मेट के अंदर, इनका बहुत नाम है, लेकिन फिर भी देखो इनका नाम वेस्ट इंडीज़ में नहीं चला भाई। तो इन्होंने नौ रन बनाए बारह गेंदों के अंदर, एक विकेट, एक रन, एक चौका मारा। यार मेरा दिमाग भी आज क्या हो रहा है। हाँ फिर आए Henry Nicholls, 174 run, 280 balls, 21 four and one six, शानदार बैटिंग यार, मतलब धागे खोल दिए सामने वाले टीम के, वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर्स के, मतलब बॉलर परेशान हो गए बॉल डालते हुए। लेकिन फिर जब आउट हुए स्पिनर, स्पिनर से आउट हुए हैं रोस्टन चेस से। फिर बीजे वॉटलिंग आए, विकेट कीपर है न्यूजीलैंड के, और तीस रन बनाए इन्होंने। मतलब अब तो देखो जब ये मिशेल आउट हुए ना, डैरेल मिशेल 42 रन के बाद, उसके बाद तो यार फिर भी मतलब स्कोर बहुत बढ़िया था, चाहे कितने विकेट गिर जाओ उसके बाद। और यहाँ पे भाई यार मैं तो ये सोच के तंग रह जाता हूँ कि ये न्यूजीलैंड के बॉलर इतना ठोक जाते हैं। नील वैगनर 66, 66 रन, आठ चौके चार छक्के। भाई यार अपने इंडियन बॉलर्स क्या कर रहे हैं, अपने इंडियन बॉलर्स क्या कर रहे हैं भाई, इनके सामने तो कुछ है ही नहीं नील वैगनर के। मतलब अपना, हाँ चलो बुमराह ने पचास मारी थी वार्म अप मैच में, लेकिन बाकी के कहाँ गए। तो देखो अब बॉलिंग की बात करते हैं। शैनन गैब्रियल 26 ओवर के अंदर सात मेडन ओवर डाले, 93 रन, तीन की इकनॉमी। और सबसे बढ़िया बॉलिंग है इसके अंदर, सबसे बेस्ट बॉलिंग करी है जैसन Holder यार। मतलब Holder है ना, इनकी धड़कन है वेस्ट इंडीज़ प्लेयर की टेस्ट मैच के अंदर। मतलब Holder, अगर Holder भी यहाँ से हट जाएंगे ना, Holder का नाम भी हट गया ना, तो वेस्ट इंडीज़ कुछ नहीं है। मतलब यहाँ तक जो भी है ना वेस्ट इंडीज़ अभी, वो Holder की वजह से। टेस्ट मैच की बात कर रहा हूँ मैं, ध्यान से सुनना भाई, टेस्ट मैच, मैं बाकी फॉर्मेट की बात नहीं कर रहा।
तो देखो अब बात करते हैं फिर 460 रन तो जड़ दिए न्यूजीलैंड ने। फिर बैटिंग आई भाई वेस्ट इंडीज़ की, पहले ही ओपनिंग करने आए क्रैग ब्रैथवेट और चैम्पेल। तो ब्रैथवेट तो भाई ज़ीरो पे निकल लिए, टिम साउदी की बॉल पे स्विंग हो रहा था, शानदार कैच करा रॉस टेलर ने। फिर ये दो चौके मार के ये भी आउट हो गए, कैम्बेल पीछे दस्तानों में गई विकेट कीपर के। फिर ये कैच एंड बोल्ड हो गए, कॉटन बॉल टिम साउदी की बॉल पे सात रन बनाए इन्होंने, एक चौका मारा डेरन ब्रावो। फिर ये ब्रुक्स, ये भी मतलब इन्होंने तो पूरा मतलब टुक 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 करे जा रहे थे, तो नाइन्टी टू बॉलों में फोर्टीन रन बनाए पंद्रह की स्ट्राइक रेट से भाई। फिर रोस्टन चेस पहली ही गेंद पे गोल्डन डक हो गए, अलविदा करा काइल जेमाइसन ने, जो प्लेयर ऑफ द सीरीज़ भी है। और फिर ब्लैकवुड भाई, इन्होंने थोड़े मतलब अपने क्रिकेटिंग शॉट्स दिखाए, ड्राइव और ऐसे सिक्सटी नाइन पुल शॉट भी मारा था इन्होंने एक, सिक्सटी नाइन रन नाइन्टी टू गेंदों के अंदर ग्यारह चौके। फिर जैसन Holder पहले इनिंग्स में ये भी जल्दी आउट हो गए काइल जमाइसन की बॉल पे। फिर ये डिसिल्वा, फिर जोसेफ, यार इन मतलब इनका मैं क्या रिव्यू बताऊँ, मतलब जो यहाँ पे अंक की ज़ीरो आठ तीस से ज़्यादा तो बहुत कम लोगों ने बनाया, वैसे ब्लैकवुड नहीं बनाया। फिर भाई इनको फॉलो ऑन दिया, इनको न्यूजीलैंड वालों ने वेस्ट इंडीज़ को फॉलो ऑन दिया, भाई जी लो तुम अपनी ज़िंदगी, ठोक सकते हो तो ठोक दो, फिर हम तो अपना बना लेंगे, तुम अपना देख लो। फिर इनको फॉलो ऑन दिया तो भाई ये भी कोशिश करने लगे। फिर ब्रैथवेट वही चौबीस रन बना के आउट हो गए, कैम्बेल सिक्सटी एट रन बना के, डैरन ब्रावो वही चार रन बना के, शमरन ब्रुक्स एक छक्का और चार चौके ज़रूर मांग रहे हैं इन्होंने, थर्टी सिक्स रन बनाए। फिर रोस्टन चेस तो इस दूसरी इनिंग में भी इन्होंने अपना खाता नहीं खोला, मतलब इनके साथ क्या बुरी ज़िंदगी चल रही है इनकी। फिर ब्लैकवुड ने जो पिछले इनिंग्स के अंदर सिक्सटी सिक्स रन बनाए थे, इस सीजन इनिंग्स के अंदर सिर्फ बीस रन। फिर भाई फिर जो हुआ ना बीच में जैसन Holder और दा सिल्वा ये दोनों खेल रहे थे, कल कल का दिन था और इन्होंने वन टू नाइन्टी वन के आसपास कुछ कुछ स्कोर था और आठ विकेट गिरे हुए थे। यार मुझे लगा यार टारगेट दे सकती है अभी भी, कम से कम सौ एक सौ पचास तक का टारगेट मिल जाएगा न्यूजीलैंड को अगर ये ट्रेल नहीं हुई तो। लेकिन भाई यार फिर भी ये पूरा गेम चेंज कब हुआ जब Holder आउट हुआ, टिम साउदी ने आउट करा है शानदार, इन्होंने दो छक्के भी मारे हैं भाई। अलजारी जोसेफ ये भी बॉलर शान बॉलर भी शानदार है तो मतलब बैट्समैन भी शानदार है। चौबीस रन बनाए, दो छक्के तीन चौके, भाई साहब दो सौ की स्ट्राइक रेट से टी टी ट्वेंटी खेल रहा था तो टेस्ट के मैदान में टी ट्वेंटी खेल रहा था भाई। और बॉलिंग का रिव्यू करें, काइल जमाइसन की तारीफ़ करनी पड़ेगी यहाँ पे, मतलब शानदार दो की इकनॉमी से दो पॉइंट आठ सात की। तो देखो पूरा ये हमने आपको हाइलाइट्स बता दिए, इसकी समरी देख लीजिए। प्लेयर ऑफ द सीरीज़ मिला है काइल जमाइसन को और वो मिलना बहुत वाजिब था भाई, बिल्कुल मिलना चाहिए था। और प्लेयर ऑफ द मैच मिला यहाँ पे हेनरी निकल्स को, शानदार प्रदर्शन करा जो इन्होंने। और हाँ हाँ भाई जो मेन न्यूज़ है वो तो मैं आपको बताना ही भूल गया, सुनो ध्यान से। जो मोइसेस हेनरिक्स है ना वो टेस्ट मैच के अंदर आ चुके हैं ऑस्ट्रेलिया के।
ठीक है ना, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। सीन अबॉट वो इंजर्ड हो गए, उनकी हैमस्ट्रिंग कुछ कफिंग, उनके कोई एक इंजरी थी, वो अब बाहर हो चुके हैं, अब टेस्ट मैच में आ चुके हैं मोइसेस हेनरिक्स। ध्यान से सुनना, एक ब्रेकिंग न्यूज़ है ये, इंडिया टूर ऑफ ऑस्ट्रेलिया वाली टेस्ट मैच जो सत्रह तारीख से चालू हो रहा है, वो वो ब्रेकिंग न्यूज़ हमने आपको इसी वीडियो में बता दी। तो इसलिए आप वीडियो में कहता हूँ वीडियो को अंत तक देखा करो और हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लो अगर आपको सारी ब्रेकिंग न्यूज़ चाहिए तो। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन करना है ब्रेकिंग न्यूज़ के लिए तो ज्वाइन कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना यार अगर डे टू डे अगर आपको अपडेट चाहिए तो। बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीडियो को देखने के लिए।